नमस्कार दोस्तों, मैं गणेश राम आदित्य स्वागत करता हूं आपका Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। दोस्तों, जैसा कि हमने cgtet के संबंध में आपसे बताया था कि हम एक कोर्स ला रहे हैं और उस कोर्स का उद्देश्य रहेगा कि महत्वपूर्ण विषय से संबंधित महत्वपूर्ण टॉपिक्स को हम इसमें डील करेंगे। तो साइंस का टॉपिक मैं डील कर रहा हूं, ठीक, और इस साइंस के टॉपिक में आज हम पढ़ने वाले हैं सेल एंड सेल डिवीजन। तो ध्यान रखिएगा, ये जो है बहुत बेसिक चीज होता है, कोशिका क्या होता है और कोशिका विभाजन क्या होता है, और उसी के संबंध में आज हम इस क्लास में पढ़ने वाले हैं। तो बिना देर किए हुए सीधे अपने मुद्दे पे आते हैं और सीधा कोशिका के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहली बात ध्यान रखिएगा, आप जो पीछे स्क्रीन में देख रहे हैं, ठीक, ये दो अलग-अलग सेल्स हैं। ध्यान रखिएगा, ये दो अलग-अलग सेल्स हैं, इनकी हिस्ट्री के बारे में हम बताएंगे, लेकिन पहले आप इसको देख लीजिए, जिनके बारे में पहले हमको पढ़ना है पहले उसके बारे में आप देख लीजिए। आप यहाँ पर ये देख रहे होंगे कि ये यहाँ पर एक सेल दिख रहा है और ये सेल कुछ अलग प्रकार का है, और वो जो राइट हैंड साइड में एक सेल दिख रहा है ये कुछ अलग प्रकार का दिख रहा है। तो दोनों में डिफरेंस ये है कि ये जो सेल है ये प्लांट सेल है, अर्थात ये पादप की कोशिका है, ध्यान रखिएगा पादप कोशिका। और वो जो राइट हैंड साइड में आप जो सेल देख रहे हैं ये सेल है हमारा, ठीक है, एनिमल सेल, ध्यान रखिएगा एनिमल सेल अर्थात जंतु कोशिका है ये, ठीक है, जंतु कोशिका, जंतु, ध्यान रखिएगा कैसी कोशिका है ये, जंतु कोशिका है। तो सबसे पहली बात ध्यान रखिएगा, इसका जो ये स्ट्रक्चर दिख रहा है आप इसमें कुछ अलग से डिफरेंशिएट कर सकते हैं, जिसको हम आगे पढ़ते हुए डिफरेंशिएट करेंगे। तो सबसे पहली बात ध्यान रखिएगा, कोशिका होता है ये आप जान लीजिए, ठीक है। कोशिका का खोज जो है सबसे पहली बार किसने किया, तो रॉबर्ट हुड ने किया था। तो ध्यान रखिएगा, अब हम पढ़ते हैं, ठीक, इसका सीधा टॉपिक पे, कोशिका का आविष्कार अर्थात डिस्कवरी ऑफ सेल्स किसने किया था, तो सबसे पहले इसका खोज किया था रॉबर्ट हुड ने। रॉबर्ट हुड डिस्कवर्ड सेल, अर्थात रॉबर्ट हुड ने कोशिका का खोज किया था, कोशिका का खोज किया था। एक्चुअली में इन्होंने कॉर्क नाम के एक पौधा होता है, ध्यान रखिएगा, कॉर्क नाम का एक प-, पौधा होता है, पेड़ होता है, और इसी पेड़ के स्ट्रक्चर को इन्होंने देखा, ठीक है, क्या देखा, इसी पेड़ के स्ट्रक्चर को देखा तो उसने इस प्रकार की जाली दिखाई दिया। ध्यान रखिएगा, ये आपका माइक्रोस्कोपिक व्यू है, अर्थात माइक्रो से, माइक्रोस्कोप से लिया गया चित्र है। आप इस चित्र में देख रहे होंगे कि हनी बी लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। कैसा स्ट्रक्चर? हनी बी, ध्यान रखिएगा, हनी बी, हनी बी का जो हाइव्स होता है, ध्यान रखिएगा, हनी बी का हाइव्स, हाइव्स का मतलब छत्ता, ठीक है, हनी बी का जो हाइव्स होता है, मधुमक्खी का छत्ता जो होता है, उसी प्रकार का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, इसमें से ये जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, जैसे कि मैं अगर अब इस प्रकार से ड्रॉ करूं, ठीक है, इस प्रकार से ड्रॉ करूं तो ये कुछ इसी इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। ध्यान रखिएगा, ये आगे जाके फिर से इस प्रकार से मिलने वाला है, ठीक।
चलिए कैसा शेप हो गया, one two three four five six. ध्यान रखिएगा कितने हो गए इसके, छह, छह साइड हो रहा है। तो कुछ इस प्रकार के सेल दिखाई दे रहे थे। अब इस ध्यान रखिएगा इसी को क्या कहा गया है, एक्चुअली में उस समय जो मॉन्क होते थे, मॉन्क मतलब समझ रहे हैं, मॉन्क, मॉन्क मतलब जो साधु होते थे, ये जो मॉन्क होते थे जिस गुफा में रहते थे उस गुफा का जो स्ट्रक्चर लगभग इसी प्रकार का देखा गया है, इसी प्रकार का होता था और उसको उस समय सेल्यूला कहा जाता था। मॉन्क जिस गुफा में रहते थे उसको क्या कहा जाता था, सेल्यूला। ध्यान रखिएगा क्या कहा जाता था, सेल्यूला। और इसी सेल्यूला नामक वर्ड के आधार पे इसी स्ट्रक्चर को, ठीक है, रॉबर्ट हुड ने सेल कहा। क्या कहा, सेल। ध्यान रखिएगा कोशिका का आविष्कार और ये जो नामकरण है, ठीक, ये नामकरण इस आधार पे हुआ है क्योंकि इसका स्ट्रक्चर जो है मॉन्क के रहने का स्थान सेलुला से मैच खाता था। ठीक है, आया समझ में। तो कहने का तात्पर्य ये है कि ये जो आप दिखाई दे रहा है तो इसमें से एक यू जो यूनिट है, एक छोटा सा इकाई, उसी छोटे से इकाई को हम क्या कहेंगे, सेल। ये एक सेल, ये एक सेल, ये एक सेल, ये एक सेल, इस प्रकार से ये जो सिंगल सिंगल जो हम मैं गोल कर रहा हूं ये एक एक सेल है, यानी बंच ऑफ सेल हो गए, यहाँ पर बहुत सारे सेल्स हो गए। तो सबसे पहली बात हमको ये पता चलता है कि रॉबर्ट हुड ने कोशिकाओं की खोज की, किसमें की, कॉर्क नामक पौधे में। और कॉर्क का जो पौधा है उसका स्ट्रक्चर को देखा तो कुछ इस प्रकार का हनी बी हाइव्स का स्ट्रक्चर दिखाई दिया, और इसी हाइव्स के स्ट्रक्चर को हम किस नाम से जाने, सेल के नाम से जानते हैं। तो ये हो गया हमारा डिस्कवरी ऑफ सेल। ठीक है, आइए अब हम देखते हैं, आगे चलते हैं। तो अगला हमारे एक वैज्ञानिक मिलते हैं, ठीक, एंटोन वॉन ल्यूवेनहॉक। ध्यान रखिएगा ल्यूवेनहॉक, ठीक, ल्यूवेनहॉक। इस महोदय ने क्या किया, इन्होंने सबसे पहली बात जीवित कोशिका की खोज की थी। ध्यान रखिएगा लिविंग सेल की खोज की थी। ध्यान रखिए लिविंग सेल, लिविंग सेल कहां पर किया था ये भी बता दूं। इन्होंने ध्यान रखिएगा, ठीक है, पॉन्ड वाटर में ये जो खोज है इन्होंने पॉन्ड के पानी यानी कि तालाब के पानी से, तालाब के पानी से इन्होंने ठीक कुछ जो द्रव्य है उसको निकाला, उसको देखा। आपने देखा होगा कि जल में, जल में बहुत सारे छोटे-छोटे पादप होते हैं, बहुत सारे छोटे-छोटे, ठीक है, माइक्रोबल्स, ठीक है, उसमें घूमते रहते हैं, तैरते रहते हैं। तो उसी स्ट्रक्चर को इन्होंने देखा पॉन्ड वाटर में और उन्होंने कहा कि इ-, मतलब ये क्या है, एक लिविंग सेल है। इन्होंने तो डेड सेल का खोज किया था, इन्होंने कहा कि ये जो सेल है वो एक लिविंग सेल है। और लिविंग सेल का खोज किसने किया हम मानेंगे तो ल्यूवेनहॉक ने। तो ध्यान रखिएगा Anton von Leeuwenhoek first discovered and describe a living cell. कोई दिक्कत नहीं। अब ध्यान रखिएगा इन दोनों ने, अर्थात इन्होंने एक कोशिका खोजा जो कि मृत था, इन्होंने एक कोशिका खोजा जो कि जीवित था। अब जाएगा हमारा साइंस जो है थोड़ा सा एक्स्ट्राऑर्डिनरी तब होता है जब इन इस प्रकार की चीजें अर्थात माइक्रोस्कोप का आविष्कार होता है। तो पहले सिंपल माइक्रोस्कोप की बात कर रहे हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की बात छोड़िए।
पहले ध्यान रखिएगा, एक सिंपल सा जब माइक्रोस्कोप बना, ठीक, तब कहीं जाके सेल के बारे में और बहुत अच्छे तरीके से हमको जानने का मौका मिला। तो चलिए देखते हैं क्या जानते हैं। तो सबसे पहले अब हम जान लेते हैं मैल्थियस स्लाइडेन के बारे में। ठीक, मैथिलियस ध्यान रखिएगा, मैल्थियस लिखा हुआ है, ठीक, कई पुस्तकों में, ठीक, मैलिथस भी लिखा जाता है, मैलिथस स्लाइडेन, मैलिथस स्लाइडेन, जो कि 1838 में इन्होंने यह ऑब्जर्व किया कि plants are composed of cell, अर्थात पादप जो होते हैं ये जो है कोशिकाओं से बने होते हैं। इससे पहले ध्यान रखिएगा, सेल का आविष्कार क्या है, पादप का जो मतलब कॉर्क का जो लकड़ी था उस लकड़ी में इन्होंने देखा था, ठीक है, इन्होंने बताया नहीं थे कि ये क्या चीज से बना होता है, बस सेल का वहां पर उन्होंने रॉबर्ट हुक ने बताया। देन आफ्टर आपका ल्यूवेन हॉक ने यह बताया कि लिविंग सेल के बारे में। अब ध्यान रखिएगा, मैथिलियस स्लाइडेन इन्होंने कहा कि जो पादप होते हैं ये भी ठीक कोशिकाओं से बने होते हैं, अर्थात जो पौधे होते हैं, ठीक, ये पौधे जो हैं कोशिकाओं के बने होते हैं, कोशिकाओं के बने होते हैं। ध्यान रखिएगा, ये स्टेटमेंट किन्होंने दिया, तो इन्होंने दिया स्लाइडेन ने। ध्यान रखिएगा, स्लाइडेन ने ये कहा कि पादप जो होते हैं एक छोटे छोटे कोशिकाओं से बने होते हैं। चलिए, मैथिलियस स्लाइडेन का हो गया। अब आगे एक साल बाद की बात देखिएगा, एक्चुअली में ठीक जो स्लाइडेन थे ये जो थे बॉटनिस्ट थे, ध्यान रखिएगा बॉटनिस्ट थे, कहाँ के, जर्मनी के। चलिए अब आ जाइए थियोडोर स्वान, ठीक, थियोडोर स्वान के बारे में ध्यान रखिएगा, ठीक। चलिए थियोडोर स्वान इसके बारे में जान लीजिए, ये ब्रिटेन के थे, कहां से थे, ब्रिटेन के, और ये जूलॉजिस्ट थे, ध्यान रखिएगा। ये आपके प्राणी आ, ज, क्या कहना चाहिए, पादप विज्ञान से संबंधित रखते थे और ये जंतु विज्ञान से संबंधित रखते थे। इन्होंने कहा कि cell had thin outer layer, अर्थात जिसको हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। लेकिन पहले इस चीज को बता दें कि इन्होंने पादप कोशिकाओं का, इन्होंने ये बताया था कि पादप जो है वो कोशिकाओं के बने होते थे। और ये जो थियोडोर स्वान है इन्होंने कहा था कि पादप तो ठीक है, अच्छी बात है कि पादप जो है कोशिकाओं के बने होते हैं, परंतु ये जो जंतु होते हैं, जंतु भी कोशिकाओं के बने होते हैं, कोशिकाओं के बने होते हैं। तो समझिए इस चीज को, ठीक है। जंतु में इस प्रकार की चीजों के बारे में थियोडोर स्वान ने कहा है, जबकि पौधे में इस प्रकार की चीजों के बारे में स्लाइडेन ने कहा है, ठीक है। ये बॉटनिस्ट थे और ये जूलॉजिस्ट थे। चलिए अब आइए इन्होंने और क्या कहा है, ठीक। He also found that plant cell have cell wall, मतलब इन्होंने प्लांट सेल के बारे में भी बताया कि प्लांट सेल का जो बाहरी स्ट्रक्चर होता है उसमें, ठीक, क्या पाई जाती है, कोशिका भित्ति पाई जाती है। ध्यान रखिएगा, कोशिका भित्ति पाई जाती है। अब इसके बारे में मैं आगे बताऊंगा। भित्ति पाई जाती है अर्थात आप देखिए और हम, हम हमारे आपको देखिएगा, हमारा हाथ पैर जो है हिल सकता है, घूम सकता है, अर्थात जो हमारा जो सेल है, इस सेल का जो आउटर मेम्ब्रेन है, ठीक है, जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बना होता है, ठीक है, यहाँ पर सेल वॉल नहीं पाया जाता, सेल वॉल जो है कठोर होता है, ठीक है, कठोर होता है, इसलिए पादप को आप देखेंगे कि एक निश्चित स्ट्रक्चर में रहता है, लेकिन हमारा स्ट्रक्चर हमारे बोन के कारण है, ठीक है, हमारा सेल का स्ट्रक्चर तो है लेकिन ये हमारे बोन पे बेस्ड है। कहने का तात्पर्य यह है कि हमारा शरीर फ्लेक्सिबल है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, जंतु भी कोशिकाओं के बने होते हैं, ये किसने कहा था? थियोडोर स्वान ने कहा था। अब ध्यान रखिएगा, इन दोनों ने मिलके, ठीक है, किन्होंने, श्लाइडन और स्वान, इन दोनों ने मिलके सेल थ्योरी दिया। क्या दिया? Cell theory. तो पहला सेल थ्योरी में यही हो जाएगा कि कोशिका होते हैं और ये जो कोशिका है, ठीक, इसी कोशिकाओं से जंतु भी बने होते हैं और इसी कोशिकाओं से पादप भी बने होते हैं। तो ये दो प्रमुख आपके थ्योरी मिल जाएगा स्लाइडन और स्वान से। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए देखते हैं रुडोल्फ विर्कोविच को, ठीक है, ये महोदय रुडोल्फ विर्कोविच, ध्यान रखिएगा, विर्कोविच, इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा, ठीक, कि ये जो सेल होते हैं, जो कोशिकाएं होती है, वो कोशिका जो डिवाइड होती है और डिवाइड होके दो अनंत मतलब दो डॉटर सेल का निर्माण करती है, ठीक है। Cells divided and new cells are formed from the pre existing cell, ठीक है, अर्थात कोशिकाओं का जो निर्माण है, कोशिकाओं का जो निर्माण है, ये जो कोशिकाओं का निर्माण है पूर्ववर्ती कोशिका से होती है, ध्यान रखिएगा, पूर्ववर्ती कोशिका से होती है, यानी ऑलरेडी जो कोशिका था उसी कोशिका में डिवीजन होता है। तो सेल डिवीजन का सबसे पहली बात बात किसने किया? तो ठीक है, रुडोल्फ वॉर्केविच ने किया। इन्होंने सेल डिवीजन को खोज किया, सेल डिवीजन अर्थात कोशिका विभाजन का खोज किया इन्होंने। किसका भाई? कोशिका विभाजन, ठीक है, कोशिका विभाजित होती है, एक से दो होती है, दो से चार, मतलब एक से दो होती है, दो से चार होती है, इस प्रकार ये डिवाइड करते जाती है। ये बात किसने कहा? तो रुडोल्फ विर्कोविच ने कहा। और इनका स्टेटमेंट भी ये ध्यान रखिएगा, ओमनी सेल्यूला ई सेल्यूला, इसका अर्थ यही है कि new cells are formed from the pre existing cell, अर्थात जो नई कोशिकाएं हैं उन नई कोशिकाओं का निर्माण पूर्व में स्थित कोशिकाओं से ही होता है। जैसे मान लीजिए ये पेन है, यही पेन जो डिवाइड होके, ठीक है, क्या करेगा, दो अलग-अलग पेन में, ठीक, डिवीजन होगा। कहने का मतलब है कि अगर ये सेल है, देखिएगा, अगर मान लीजिए ये एक प्रकार का कोशिका है, तो इसी एक कोशिका में, ठीक है, डिवीजन होगा और यही एक कोशिका जो है आगे जाके दो अलग-अलग कोशिकाओं में विभाजित होगा, और ये भी कोशिका जो है इस प्रकार से दो अलग-अलग कोशिकाओं में विभाजित होगा, और इसी को कहते हैं सेल डिवीजन, अर्थात कोशिका का विभाजन। आप जंतु को भी देख लीजिए, जैसे कि बच्चे को देखिएगा, बच्चा जो है शुरू में मान लीजिए डेढ़ के जी दो किलो किलो का रहता है, ठीक, यही बच्चा जो है साल दर साल धीरे धीरे बड़े बड़े होते होते सत्तर किलो अस्सी किलो सौ किलो का हो जाता है। कहने का मतलब जो है इसमें जो ग्रोथ हो रहा है, ये ग्रोथ को आप कैसे बताओगे, ठीक है, कि जान मतलब जितने भी आप लिविंग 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 थिंग्स की बात कर रहे हैं, चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल हो, इन प्लांट और एनिमल में आप हमेशा देखे होंगे कि इनमें ग्रोथ पाया जाता है। तो ये ग्रोथ कैसा होता है? ये ग्रोथ होता है सेल डिवीजन से होता है। जब उसका सेल डिवाइड नहीं करेगा तो ग्रोथ कैसा होगा? तो तात्पर्य ये है कि सेल जो होता है ये डिवाइड होता है और इसी डिवाइड के कारण ह्यूमन के साथ साथ जो प्लांट भी होता है उसमें क्या पाया जाता है? ग्रोथ पाया जाता है। ग्रोथ का मतलब हो गया वृद्धि पाया जाता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा सेल डिवीजन है वो और एक चीज को डिफाइन करता है। सेल डिवीजन ये भी डिफाइन करता है कि जब हम हमको चोट लगती है, जैसे हमको यहाँ घाव हो गया, ठीक, गड्ढा हो गया एक इंच का, ठीक, हम देखते हैं कि कुछ समय बाद वो जो घाव भर जाता है। तो ये कोशिका कहाँ से आ गया? ये कोशिका आया है प्री एग्जिस्टिंग कोशिका से, अर्थात हमारे हाथ की ही जो पूर्ववर्ती कोशिका है, यही कोशिका जो डिवाइड कर करके इस घाव को भर दिया है। तो हमारा समझिए ग्रोथ के साथ साथ जो हीलिंग होता है, हीलिंग, हीलिंग का मतलब हो गया जो चोट के कारण हमको घाव लगता है उस घाव को भी भरता है। ठीक है, तो यही सारी चीजें आपको डिस्क्राइब करती है कि हमारी जो कोशिका है वो डिवाइड होती है। आया समझ में? किसने कहा? रुडोल्फ विर्कोविच ने कहा। चलिए इन महोदय को अब चलिए, अब ध्यान रखिएगा ओवरऑल तीन बंदे थे, इन तीनों लोगों ने ठीक है आपका सेल थ्योरी में पार्टिसिपेशन दिया। लेकिन सबसे पहली बात अगर आपसे पूछे कि who propounded the cell theory, अर्थात सेल थ्योरी किसने दिया, तो स्लाइडर और स्वान का नाम लेना है आपको प्रमुख रूप से। बाद में इस पे कुछ मॉडिफिकेशन किया था किन्होंने, ठीक, रुडोल्फ विर्कोविच ने। इनके इस सिद्धांत को कि कोशिकाओं से ही कोशिकाओं का निर्माण होता है, इसको बाद में जोड़ा गया। तो अब हम बनाने वाले हैं मॉडर्न सेल थ्योरी, तो इसको आप पढ़िएगा, मॉडर्न सेल थ्योरी ये एग्जाम में पूछा जा सकता है और इससे पहले भी जो हमने पढ़ा है उसको भी बड़े ध्यान से आप रखिएगा याद। चलिए अब हम पढ़ते हैं क्या, क्या पढ़ेंगे भाई, अब हम पढ़ते हैं मॉडर्न सेल थ्योरी। चलिए क्या है पहला सेल थ्योरी, तो सबसे पहले लिखिए आप प्रत्येक, ध्यान रखिएगा प्रत्येक जीव, प्रत्येक जीव का मतलब है ठीक, चाहे वो लिविंग हो या नॉन लिविंग हो, तो ध्यान रखिएगा प्रत्येक जीव ठीक का शरीर, प्रत्येक जीव का शरीर छोटी छोटी कोशिकाओं से बना होता है, छोटी छोटी कोशिकाओं से बना होता है, कोशिकाओं से बना होता है।
अर्थात क्या हो गया, ठीक, एवरी लिविंग थिंग्स, ठीक, ध्यान रखिएगा, every living things is made up of cells. Clear है? चलिए पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट हम देख लेते हैं। ठीक, दूसरा पॉइंट यह है कि सभी कोशिकाएं जो है ये आधारी रूप से एक समान होते हैं। सभी कोशिका, आप ये लिखिए, सभी कोशिका, एवरी सेल, सभी कोशिका आधारी रूप से यानी बेसिक रूप से, आधारी रूप से कैसे होते हैं, एक समान होते हैं। कैसे होते हैं भाई? एक समान। इस चीज को भी आपको अंडरलाइन करना है। एक समान होते हैं सभी कोशिकाओं जो है बेसिक रूप से एक समान होते हैं। तो बेसिक रूप से कहने का मतलब क्या, जैसे कि बेसिक रूप से अब सभी घर को देख लीजिए तो बेसिक रूप से सभी घर में ईंट का प्रयोग हुआ है, सभी घर में कॉलम्स है, सभी घर, घर में रेत लगते हैं, सभी घर में क्या लगते हैं, सीमेंट लगते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा, ठीक, किसी में सोफा लगता है तो किसी में चेयर लगता है, ये बेसिक चीज नहीं है। समझ में आ रहा है? किसी में पेंट लगता है तो किसी में नहीं लगता है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन घर जो होता है वो बेसिक रूप से क्या होता है, ठीक, आपके सरिया, सीमेंट, कॉलम, ईटा, इनसे बना होता है। तो उसी प्रकार, ठीक है, जितने भी सेल्स होते हैं वो सभी सेल जो है बेसिक रूप से क्या होते हैं, एक समान होते हैं। और इसको आप इस प्रकार से समझिए कि सभी सेल में, आप ये समझिए कि सभी सेल में क्या पाया जाता है, तो सभी सेल में ध्यान रखिएगा, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाएगा। जैसे कि सभी सेल में, ठीक है, क्या पाया जाएगा, साइटोप्लाज्म पाया जाएगा, साइटोप्लाज्म, ठीक है, साइटोप्लाज्म मतलब आपका कोशिका द्रव, जीव द्रव की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब प्रत्येक कोशिका में, कोशिका में ध्यान रखिएगा क्या पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाएगा, साइटोप्लाज्म पाया जाएगा, ई आर पाया जाएगा, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसको हम कहते हैं, शॉर्ट फॉर्म में हम इसको ई आर से लिखते हैं, वैक्यूल्स पाया जाएगा जिसको हम रिक्तिका कहते हैं, ठीक है, सेंट्रियोल्स पाया जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक, न्यूक्लियस पाया जाता है। तो जीवित में तो यूकैरियोटिक में न्यूक्लियस पाया जाएगा और जो प्रोकैरियोटिक होता है उसमें न्यूक्लियस अर्थात केंद्रक नहीं मिलता है, जिसको हम आगे पढ़ने वाले हैं। तो बेसिक रूप से आप ध्यान रखिएगा जितने भी सभी कोशिकाएं हैं, ठीक, वो आधारी रूप से एक समान होते हैं, ठीक, चाहे वो प्लांट कोशिका हो तो प्लांट कोशिका के बाहर में, ठीक, सेल वॉल पाया जाएगा, लेकिन अगर वही लिविंग कोशिका है तो ठीक, सेल आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन पाया जाता है, जीव द्रव्य झिल्ली पाया जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ठीक, चलिए आइए अगला तीसरा पॉइंट हम देख लेते हैं। तीसरा पॉइंट ये बताता है कि रासायनिक दृष्टि से, रासायनिक, रासायनिक संगठन के रूप से देखा जाए तो जितने भी कोशिका हैं ये कोशिका भी क्या है, एक समान है। चलिए कैसा है भाई, ठीक, कोशिका ये जो है रासायनिक रूप से देखा जाए तो रासायनिक संगठन के हिसाब से ये कोशिका जो है एक समान है। साथ ही साथ हम ये भी कह सकते हैं कि उपापचयी, उपापचयी ध्यान रखिएगा, उपापचयी दृष्टिकोण से भी, ठीक, ये क्या है, कोशिका एक समान है। अर्थात देखिएगा कि केमिकली जिस प्रकार से, ठीक है, देखिएगा प्रत्येक पौधा जो होता है या प्रत्येक जीव जो होता है जो कि भोजन ग्रहण करता है और उस भोजन ग्रहण करता है उसको, ठीक है, सेल के माइटोकॉन्ड्रिया में ही क्या करता है, डिकम्पोज करता है, तोड़ता है। डिकम्पोज का मतलब ऑक्सीडेशन करता है, ठीक है, तोड़ता है, ठीक, सरल अवयवों में। तो उसी सर्व सरल अवयवों को हम रासायनिक संगठन के रूप में भी बताएं कि जो भोज्य पदार्थ को रासायनिक संगठन के रूप में प्राप्त करता है, ठीक है, और उसी प्रकार के पदार्थों को ये उपापचयी क्रियाओं के माध्यम से तोड़ता है। ध्यान रखिएगा दोनों चीज होते हैं, उपापचय में चय और अपचय दोनों जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो ये दोनों प्रकार की क्रिया होती है। यानी इसमें ध्यान रखिएगा, ठीक, एनाबॉलिक और मेटाबॉलिक को आपको बता चुका हूं कि इसमें सबसे पहले क्या होता है, बड़े जो आपके अणु होते हैं उस बड़े अणुओं को छोटे में तोड़ते हैं, ठीक है, फिर आगे जाके जो छोटे अणु है उसको फिर से बड़े अणु में जोड़ते हैं। तो ये दोनों प्रकार की चीजें होती है, एक को अपचय एक को उपचय कहते हैं, इसी दोनों को मिला के उपापचय कहा जाता है। चलिए तीसरा पॉइंट हो गया। चौथा पॉइंट अब हम देखते हैं कि इस जितने भी आपको कोशिकाएं होती हैं सभी कोशिकाओं में एक कॉमन चीजें पाई जाती है। सभी कोशिकाओं में, सभी कोशिकाओं में ठीक एक कॉमन चीज पाई जाती है जिसको कहते हैं अनुवांशिक पदार्थ। अनुवांशिक पदार्थ जिसके कारण, ध्यान रखिएगा, ठीक, जिसके कारण एक पद, मतलब क्या कहा जा सकता है, पदार्थ, पहले पदार्थ लिख लिया जाए, ठीक। इसी अनुवांशिक पदार्थ के कारण जब एक से दूसरे संतति का निर्माण होता है, अर्थात एक सेल से दूसरे सेल का निर्माण होता है, तो दूसरा सेल में भी सेम प्रकार के कैरेक्टरिस्टिक्स पाए जाते हैं, कुछ आपका क्या कहते हैं, विशेषताएं पाई जाती है। अर्थात माता पिता से संतति में जो गुणों का हस्तांतरण होता है वो उसी को ही हम अनुवांशिक पदार्थ कहते हैं। अनुवांशिक पदार्थ के माध्यम से ही होता है, जो कि जीन होते हैं, जो कि डीएनए होते हैं। आया समझ में? ठीक। ये जो है विरकोविच के सिद्धांत को भी हमको यहाँ पर जोड़ना है कि पूर्ववर्ती कोशिकाओं से ही कोशिका का निर्माण होता है, अर्थात कोशिका का विभाजन होता है, कोशिका का विभाजन होता है। कहने का तात्पर्य है कि एक कोशिका जो है विभाजित होकर एक से अनेक कोशिकाओं का निर्माण करती है, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ देखिए कोशिका तो बता दिया था इससे पहले कि कोशिका मतलब स्लाइडेन स्वाइन ने तो बताया था ना कि कोशिकाएं होती है, ठीक है, प्लांट्स भी बने होते हैं उससे, जंतु कोशिका भी बनी होती है, लेकिन ये आता कहाँ से है, ध्यान रखिएगा। मान लीजिए, अगर मान लीजिए छोटा सा खरगोश है जो कि एक किलो का, ये आप समझिए कि दो सौ ग्राम का है, बच्चा है, लेकिन अगर हम साल भर बाद देखें तो ये दो किलो का हो जाता है, ठीक। तो ये सौ ग्राम का कोशिका जो है दो किलो का कोशिका में कैसे बदल गया, ठीक है, कैसे ये रिप्लिकेट किया अपने आप को, कैसे इसने अपने आप को रिप्लिकेट भी कह सकते हैं आप, इसको डुप्लीकेशन भी कह सकते हैं, किस कैसे ये जो है इतने सा, इतने सारे कोशिकाओं से इतना बड़ा कोशिका का गुच्छा बन गया। तो इसका यही उत्तर है कि प्रत्येक सेल जो है वो डिवाइड करता है, ठीक है, लेकिन अलग-अलग तरीके से करता है, ध्यान रखिएगा। चलिए उसको हम सेल डिवीजन में पढ़ेंगे। तो ये हो गया हमारा मॉडर्न सेल थ्योरी। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, और आपको बता दूं सेल के टाइप्स। तो सेल के टाइप्स जो है, ठीक, ये आधार क्या है इसका, पहले इस चीज को चर्चा कर लेते हैं। इसका आधार है केंद्रक, इसका आधार है केंद्रक। यहां से प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए इसको यहां पर बताया जा रहा है। सबसे पहली बात समझिए कि हमने आधार क्या माना है, केंद्रक को माना है। अर्थात एक ऐसा चीज होगा जहां पर केंद्रक नहीं होगा और एक ऐसा चीज होगा जहां केंद्रक होगा। सिंपल सा फंडा है। जिसपे केंद्रक नहीं पाया जाता है उसको प्रोकैरियोटिक सेल कहते हैं, जिसमें केंद्रक पाया जाता है उसको यूकैरियोटिक सेल कहते हैं। प्रोकैरियोटिक कहने का तात्पर्य है कि पूर्ववर्ती, ध्यान रखिएगा, प्रोकैरियोटिक का मतलब होता है सबसे पहली बार जिन कोशिकाओं का विकास हुआ था जीवन के निर्माण के समय, ध्यान रखिएगा, जीवन का जो निर्माण हुआ था, इवोल्यूशन हुआ था, ठीक, उस इवोल्यूशन के समय में अर्थात उस उद्विकास के समय में जो सबसे पहली पूर्ववर्ती कोशिका बनी थी, सबसे जो प्राइमरी सेल्स बने थे, उसी सेल्स को हम किस नाम से जानते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल्स के नाम से जानते हैं। और बाद में प्रोकैरियोटिक सेल्स के को डेवलप होते हुए, ध्यान रखिएगा, एक अलग प्रकार का सेल बाद में विकास हुआ, उसको हम यूकैरियोटिक सेल के नाम से जानते हैं। तो पहला पॉइंट हमारा यही हो जाएगा। पहला पॉइंट आप यहां पर ये लिखिए, ध्यान रखिएगा, क्या लिखना है आपको कि ये आदिम कोशिकाएं, ये प्रिमिटिव सेल्स हैं। क्या है, प्रिमिटिव सेल्स हैं, ध्यान रखिएगा, आदिम कोशिकाएं हैं। और ये सुविकसित कोशिकाएं हैं, ध्यान रखिएगा, सुविकसित है मतलब इसमें आप देखेंगे जिस प्रकार आज का घर देखिए, आज का घर में जाएंगे तो आपका सबसे पहले क्या होगा, ठीक, ड्राइंग रूम होगा, ठीक, आपका खाना बनाने के लिए किचन रूम होता है, पढ़ने के लिए स्टडी रूम होता है, सोने के लिए बेडरूम होता है, ठीक है, तो कितना अच्छा सुव्यवस्थित होता है। तो अब इसी प्रकार के घर आप प्रिमिटिव टाइम में देख लीजिए, होता था क्या, नहीं, ठीक, प्रिमिटिव टाइम में गुफा में रहते थे लोग, ठीक है, जो कि बहुत ही सरल प्रकार, वहीं पर सारा चीज किया जाता था। तो यहाँ पर भी वही चीज है कि ये आदिम कोशिकाएं हैं, ठीक है, यहाँ पर उतने ऑर्गेनाइज तरीके से उसके सेल के जो पार्ट्स है वे नहीं रहते। ध्यान रखिएगा, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, देखिए माइटोकॉन्ड्रिया भी आपस में एक झिल्ली में घिरा हुआ है, ठीक है। उसके बाद भी देखिए जैसे कि ई आर है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये भी अपने निश्चित आकार में है, ठीक है। साइटोप्लाज्म के अंदर आपका देखिएगा राइबोसोम है, वो भी निश्चित स्थान पे निश्चित आकार पे है, ठीक। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो उस प्रकार की चीजों का यहाँ पर अभाव पाया जाता है, सब घूम रहे हैं, कहीं भी कुछ नहीं है, सब आवारा जैसे घूम रहे हैं, ठीक है, समझिएगा इस चीज को, आया समझ में। दूसरा देखिएगा, इसमें केंद्रक का अभाव पाया जाता है, यानी एब्सेंस पाया जाता है।
एब्सेंस ऑफ क्या, न्यूक्लियस। बड़ा सिंपल सा फंडा है। प्रोकैरियोटिक सेल में देखिएगा, ये प्रोकैरियोटिक सेल है, कहीं दिखाई दे रहा है न्यूक्लियस? नहीं, कहीं न्यूक्लियस नहीं है, कहीं भी ऐसा गोल, ठीक है, और उस गोल के अंदर कुछ चीज दिखाई दे रहा है क्या, ऐसा करके कहीं दिखाई नहीं दे रहा है, अर्थात यहाँ पर न्यूक्लियस का अभाव होता है। तो ये देख लीजिए, ये सेल आपका प्रोकैरियोटिक सेल है, यानी प्रिमिटिव सेल है, और इस सेल के बीच में कहीं भी आपको, ठीक है, केंद्रिका या केंद्रक दिखाई नहीं दे रहा है। जबकि यहां पर ध्यान रखिएगा, पूर्ण विकसित केंद्रक पाया जाता है, वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस पाया जाता है। आप देखिए वेल डेवलप्ड है, ठीक, वेल डेवलप्ड कहने का मतलब कि बाकायदा ये जो न्यूक्लियस है ये भी एक निश्चित मेम्ब्रेन से घिरा हुआ है और उस न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोल्स पाए जा रहे हैं, ठीक। ये जो केंद्रक है, केंद्रक के अंदर केंद्रिका पाया जा रहा है, आया समझ में, ठीक, बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड है और उसके अंदर अनुवांशिक पदार्थ डीएनए पाए जाते हैं। ध्यान रखिएगा, क्या पाया जाता है, डीएनए पाया जाता है, हिस्टोन प्रोटीन पाया जाता है। तो ये सारी चीजें पाई जा रही है एक निश्चित संगठन के रूप में। इसमें आइए, इसमें केंद्रक झिल्ली और केंद्रिका अनुपस्थित होती है। जब केंद्रक ही नहीं रहेगा तो केंद्रक को, ठीक, एक निश्चित संरचना में बांधने वाली केंद्रिका झिल्ली यानी कि न्यूक्लियस मेम्ब्रेन, वो कहां से रहेगा? कहने का मतलब है इसमें केंद्रक झिल्ली का अभाव होता है, केंद्रिका अनुपस्थित होती है। जब केंद्रक ही नहीं रहेगा तो केंद्रक झिल्ली भी नहीं रहेगा, ठीक है, और जब केंद्रक ही नहीं रहेगा तो उसके अंदर केंद्रिका कहां से रहेगा? जैसे कि ये केंद्रक है और इस केंद्रक के अंदर ये केंद्रिका है, ठीक, वो चीज यहां पर नहीं है। चलिए डिफ्रेंशिएट करना है तो इसी प्रकार से किया जाना चाहिए। इसमें केंद्रक झिल्ली और केंद्रिका उपस्थित होता है, बढ़िया बात है। चलिए, केंद्रक कोशिका जो है, कोशिका द्रव जो है पूर्ण कोशिकांग में फैले होते हैं, पूरी तरीके से फैले होते हैं, जबकि वहां डिफ्रेंशिएट होता है। कैसा होता है भाई, ठीक, ध्यान रखिएगा, इसमें कोशिका द्रव जो है केंद्रक और कोशिका कला के बीच में रहता है। जैसे ये, ये आपका क्या है, केंद्रक है, और ये आपका कोशिका का बाहरी कला है, ठीक है, बाहरी लेयर है। तो इसके बीच में जो पाया जा रहा है ये वाले एरिया में, ठीक है, यहां से लेकर यहां तक ऐसे करके, यही है आपका क्या, ठीक, कोशिका द्रव। इसके अंदर जो पाया जा रहा है, ठीक, वो केंद्रिका द्रव्य है, ध्यान रखिएगा। जबकि यहाँ पर इस प्रकार का कोई डिवीजन नहीं है। यहाँ पर कोशिका द्रव जो पूर्ण कोशिकाओं में फैला होता है, यहाँ पर पूर्ण कोशिकाओं में नहीं फैला होता है। ये आपका केंद्रक है, केंद्रक झिल्ली, और आपका सेल वॉल या सेल क्या कहना चाहिए, वॉल नहीं कहना चाहिए, सेल मेम्ब्रेन। तो सेल मेम्ब्रेन के बीच में स्थित होता है। तो ध्यान रखिएगा, कोशिका द्रव केंद्रक और केंद्रक कला के बीच में रहता है। यहां पर आके देखिए, डीएनए जो है इसमें हिस्टोन प्रोटीन नहीं पाया जाता है। इस, ये इसमें जो डीएनए पाया जाएगा, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर केंद्रक है, यहाँ पर केंद्रक में अंदर आनुवांशिक पदार्थ डीएनए पाया जाता है, और इस डीएनए में ध्यान रखिएगा हिस्टोन प्रोटीन जुड़ी होती है, ध्यान रखिएगा। जबकि यहाँ पर डीएनए तो पाया जाएगा, लेकिन देखिएगा यहाँ पर डीएनए आरएनए दोनों टाइप के चीज मिलते रहते हैं। तो यहाँ पर जो डीएनए पाया जाता है, ठीक है, ये आपके, ठीक है, हिस्टोन प्रोटीन के रहित होता है, यानी इसमें हिस्टोन प्रोटीन नहीं पाया जाता। चलिए, इसमें राइबोसोम जो है सेवेंटी एस प्रकार का पाया जाएगा। ये जो राइबोसोम दिख रहा है आपको, ठीक है, ये कैसा रहता है, सेवेंटी एस, जबकि इसमें सेवेंटी और एट्टी दोनों पाया जाएगा। सेवेंटी एस और एटी एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। चलिए अगला देख लेते हैं हम। चलिए अगला देख लेते हैं, इसमें वोकिल्स अनुपस्थित होता है। वोकिल्स का मतलब होता है केंद्रिका, केंद्रिका नहीं कहना चाहिए, रिक्तिका। क्या कहना चाहिए, रिक्तिका, रिक्तिका, रिक्तिका क्या होता है, अनुपस्थित होता है। ध्यान रखिएगा, जो कि इसमें आपको दिखा दे रहा हूं। ये देखिए वोकिल्स, इस प्रकार का एक गैप वाला एरिया पाया जाएगा जिसमें कुछ नहीं रहता है, इसको वोकिल्स कहते हैं। केंद्रीय आपका क्या कहते हैं, ठीक, ध्यान रखिएगा, रिक्तिका कहते हैं। तो इसमें वोकिल्स अनुपस्थित होता है, जबकि यहाँ पर वोकिल्स उपस्थित होता है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, लाइसोजाइम नहीं पाया जाता है, लाइसोजाइम उपस्थित नहीं रहता, मतलब उपस्थित अनुपस्थित रहता है, ठीक, लाइसोजाइम की अनुपस्थिति पाई जाती है, जबकि यहाँ पर उपस्थित होता है। यही वो है आपका, क्या पढ़ेंगे, लाइसोजाइम कहाँ गया, ठीक, गोल नाम, गोल संरचना रहेगा लाइसोजाइम का, कहाँ गया भाई, ठीक, लाइसोजाइम नहीं है। चलिए हम बना देते हैं ऐसा करके, इस प्रकार का लाइसोजाइम पाया जाएगा, ध्यान रखिएगा लाइसोजाइम पाया जाएगा। और ये जो लाइसोजाइम जो है कोशिका के अंदर, ध्यान रखिएगा, ये पाचन क्रिया का काम करता है और कभी-कभी अपने आप को ही, ठीक है, समाप्त कर देता है। इसीलिए लाइसोजाइम को क्या कहते हैं हम, ध्यान रखिए, आत्महत्या की थैली। आप ये एग्जाम में पूछा जाता है, अंदर में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आइए देख लेते हैं कि इसमें क्या होता है। इसमें सूत्री कोशिका विभाजन नहीं होता, ध्यान रखिएगा। जो प्रोकैरियोटिक सेल्स होते हैं इसमें मिटोसिस की प्रक्रिया नहीं पाई जाती। एक होता है, ध्यान रखिएगा, मिटोसिस, एक होता है मायोसिस, जिसको हम आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है, उसमें आप बहुत अच्छे तरीके से जानेंगे। यहाँ पर फिलहाल जान लीजिए कि सूत्री कोशिका विभाजन अर्थात मिटोसिस की प्रक्रिया यहाँ पर नहीं होती, और यहाँ पर होती है भाई, क्योंकि इसी सेल में तो हम पढ़ेंगे मिटोसिस और मायोसिस दोनों पढ़ने वाले हैं। तो ये जो है एक प्रकार का डिफ्रेंसिएशन है, ठीक है, एक प्रकार का अंतर है, ठीक है, इसको आप देख लीजिए, यहाँ से प्रश्न पूछने की संभावना रहती है। चलिए आगे आते हैं और इसी के अलग-अलग ऑर्गन्स को पढ़ लेते हैं। चलिए ये वही सेल है, ठीक, ध्यान रखिएगा, सेल सेम सेल है, ध्यान रखिए, ये प्रोकैरियोटिक सेल, ये यूकैरियोटिक सेल्स। इसमें ध्यान रखिएगा जितने भी ऑर्गेनल्स है, ठीक, ये एक सुव्यवस्थित अलग-अलग झिल्ली में पाए जाते हैं। देखो इसका अलग पैकेजिंग है, इसका अलग पैकेजिंग, सबका एक अलग-अलग पैकेजिंग है, बहुत ही सुव्यवस्थित होता है। यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, सब तितर बितर रूप में, ठीक है, घूमते रहता है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं इसके, ठीक, अलग-अलग ऑर्गेनल्स में। तो सबसे पहली बात हम जीव द्रव्य को पढ़ लेते हैं। किसको पढ़ते हैं? जीव द्रव्य को। चलिए अब हम देख लेते हैं, ठीक है, प्रोटोप्लाज्म के बारे में। चलिए अब हम देख लेते हैं प्रोटोप्लाज्म के बारे में। प्रोटोप्लाज्म के बारे में हम पढ़ चुके हैं कि होता क्या है। चलिए होता क्या है भाई ये प्रोटोप्लाज्म यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक सेल्स में, ध्यान रखिएगा, ठीक, हमको इसका बेसिक स्ट्रक्चर बनाना है। आगे क्या है हमारे पास, ठीक, माइटोकॉन्ड्रिया। चलिए अब मैं आपको बता दूं, ठीक, यहाँ पर तो आप देख रहे हैं सेल, ये हो गया हमारा सेल, ठीक, ये सेल देखिए, ये सेल का बाहरी दीवार, और सेल का बाहरी दीवार के बाद एक अंदर में केंद्रक है, ये केंद्रक का दीवार है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, इसके बाद जितने भी आपके, आप जो भी लिक्विड इसके बीच में जो पाया जाएगा, यहां से लेकर यहां तक, इसी को हम क्या कहते हैं, प्रोटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म, ठीक, इसी को हम कहते हैं जीव द्रव्य। ध्यान रखिएगा, क्या कहते हैं, जीव द्रव्य। तो सबसे पहली बात यह समझ लीजिए, एक विद्वान हुए थे कार्टी। कौन थे? कार्टी। तो कार्टी ने सर्वप्रथम जीव द्रव्य का अध्ययन किया था, जीव द्रव्य का अध्ययन किया था, ठीक है। ध्यान रखिएगा, अगर आपसे पहली बात यह पूछे, ठीक, ये आपके डिराइव्ड क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन इससे पहले पूछे गए हैं अलग अलग एग्जाम में। तो ध्यान रखिएगा, कार्टी ने कहा कि जीव द्रव्य का, सॉरी कहा नहीं था, इसने जीव द्रव्य का अध्ययन किया था। इसके बाद ठीक डुजार्डिन नाम के एक और विद्वान आएंगे, डुजार्डिन, ठीक, ध्यान रखिएगा डुजार्डिन, इन्होंने क्या किया था कि कोशिका के अंदर सजीव तरल को, जो जिसको हम जीव द्रव्य कह रहे हैं, इसी को सार्को, सार्कोड नाम दिया था, सार्कोड, ठीक, क्या नाम दिया था? सार्कोड नाम दिया था। डुजार्डिन ने कोशिका के अंदर जो तरल द्रव्य पाए जा रहे थे उसको सार्कोड नाम दिया था। तो आप भी ध्यान रखिएगा भाई, ठीक, मतलब जीव द्रव्य प्रोटोप्लाज्म is equal to sarcode. इसके बाद और एक विद्वान आते हैं पुरेकिंज, ठीक, पुरेकिंज का तो नाम सुना होगा आपने, पुरेकिंज। चलिए यहां पर लाइन खींच देता हूं, यहां पर लिखता हूं पुरेकिंज। इस पुरेकिंज ने क्या कहा, इन्होंने कहा, ठीक है, इन्होंने सर्वप्रथम इसी द्रव को प्रोटोप्लाज्म नाम दिया, प्रोटोप्लाज्म, ध्यान रखिएगा, जीव द्रव्य, जीव द्रव्य, ये जो नाम जो दिया गया है ये पुरेकिंज के द्वारा दिया गया है। चलिए इसके बाद हक्सले नामक विद्वान के बारे में जान लेते हैं। हक्सले, हक्सले ने क्या कहा, हक्सले ने कहा कि ये जो जीव द्रव्य जिसके बारे में आप चर्चा कर रहे हैं, यही हमारा जीवन का भौतिक आधार है, भौतिक आधार है। ध्यान रखिएगा, physical base of living thing कहना चाहिए, जीवन का भौतिक आधार प्रोटोप्लाज्म है। किसने कहा? हक्सले ने कहा। ठीक, प्रोटोप्लाज्म अर्थात जीव द्रव्य का नामकरण किसने किया? तो पुरेकिंज ने कहा। किसने कहा ये सार्कोड है? हाँ तो भाई डुजार्डिन ने कहा। किसने कहा, किसने अध्ययन किया जीव द्रव्य का? तो कार्टी ने किया। तो इस प्रकार ये हमारा जीव द्रव्य हो गया। चलिए, जीव द्रव्य के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, आपने देखा था, ये उसका स्ट्रक्चर है माइटोकॉन्ड्रिया का। तो माइटोकॉन्ड्रिया का खोज, ठीक है, सबसे पहले किसने किया था? कालिकर ने किया था। किसने किया था? कालिकर। ध्यान रखिएगा, इसका खोज सबसे पहली बार किसने किया था? कालिकर, फ्लेमिंग, फ्लेमिंग और हार्डी, ठीक है, शॉर्टकट नाम याद है मुझको, हार्डी, या ऐसा कहे, ठीक, अल्टमान कहे, हार्डी को हटा देते हैं और क्या कहते हैं, अल्टमान लिखते हैं, हार्डी नहीं था, अल्टमान था, अल्टमान। तो इन्होंने ध्यान रखिएगा, ठीक है, किसका खोज किया था, तो माइटोकॉन्ड्रिया का, कालीकर, ठीक है, फ्लेमिंग, अल्टमान, ठीक है, आया समझ में। अब समझिए इसका जो नामकरण है इस किसने किया था, ये जो आप देख रहे हैं, ठीक, तो ध्यान रखिएगा ये जो नामकरण है बेंडा द्वारा किया था, ठीक, किसने किया था, बेंडा। नाम जो दिया था किसके द्वारा दिया गया था, बेंडा के द्वारा, ठीक, जो कि एक, ठीक, वैज्ञानिक थे। इसी वैज्ञानिक ने कहा जिस प्रकार की संरचना को आप देख रहे हैं यही संरचना जिसका खोज आपने किया है, अर्थात कालीकर, फ्लेमिंग और अल्टमान ने किया, इसका नाम क्या होगा, तो इसका नाम होगा माइटोकॉन्ड्रिया। किसने कहा भाई, तो कहा था बेंडा ने। चलिए अब देखते हैं ये जो है, ठीक, एक चीज विशेष रूप से ध्यान ध्यान रखिएगा, यह जो है अर्थात माइटोकॉन्ड्रिया ये केवल यूकैरियोटिक यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाएगा, यूकैरियोटिक कोशिका में ध्यान रखिएगा पाया जाएगा, ठीक, समझिएगा इसको। ये जो है माइटोकॉन्ड्रिया, जो पावर हाउस ऑफ सेल जिसको हम कहते हैं, ये किसमें पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है। और इसी को हम क्या कहते हैं, ध्यान रखिएगा, power house, power house of cell कहते हैं। क्यों कहते हैं, क्योंकि जब ध्यान रखिएगा आप जो भोजन करते हो तो जो सरल भोज्य पदार्थ है, समझिएगा, जो सरल भोज्य पदार्थ, ठीक है, वो कहाँ चले आते हैं, कोशिका में चले आते हैं, कोशिका में। और इसी कोशिका में आप जो ब्रीदिंग के माध्यम से जो ऑक्सीजन लेते हो वो ऑक्सीजन भी यहाँ पहुंचता है। और इस भोज्य पदार्थ का, ठीक है, क्या होता है, डिकम्पोजिशन, यानी कि इसको और सरल, यानी अब यहाँ पर इसको हम क्या कहेंगे, ये एनर्जी में इसको रिलीज करता है। जो सरल भोज्य पदार्थ है उससे एनर्जी एटीपी का रिलीज करता है, एटीपी एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट यहाँ पर कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में रिलीज करता है, ध्यान रखिएगा। इसीलिए इसको पावर हाउस ऑफ क्या कहा गया है, ठीक है, सेल कहा गया है। या हम ये भी कह सकते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया में ही श्वसन, श्वसन, श्वसन नामक क्रिया होती है, श्वसन, ध्यान रखिएगा, श्वसन, श्वसन क्रिया, रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन, ये क्रिया कहाँ होती है, तो कोशिका के केंद्रक के माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, ठीक। श्वसन का मतलब सांस लेना नहीं है, वो ब्रीदिंग हो गया, स्वच्छोश्वास हो गया, समझिएगा। श्वसन का मतलब जो सांस के माध्यम से, यानी स्वच्छोश्वास के माध्यम से जो ऑक्सीजन हमने लिया है, वो ऑक्सीजन जब हमारे फेफड़े में पहुंचता है तो एक्सचेंज ऑफ गैस होता है, ठीक है। यहाँ पर ऑक्सीजन जो है रक्त के माध्यम से शरीर के विभिन्न कोशिकाओं में पहुंचता है और भोज, हम जो भोजन किए रहते हैं वो भी वहीं पर रहता है। तो उस सरल भोज्य पदार्थ का इस ऑक्सीजन के उपस्थिति में क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है, ठीक है। और उसी ऑक्सीकरण के फलस्वरूप हमको एटीपी के रूप में हमको क्या मिलता है, एनर्जी मिलता है। अब ये आप पूछ सकते हैं कि चलिए भाई माइटोकॉन्ड्रिया मतलब यूकैरियोटिक में पाया जाता है, आपने ये बता दिया। आप अगर ये पूछेंगे कि आपका ये क्वेश्चन हो सकता है कि यूकैरियोटिक जो कोशिका होती है, ठीक, यूकैरियोटिक में तो बस बता रहे हैं कि आप माइटोकॉन्ड्रिया पाई जा रही है, लेकिन बाकी जो जीव है जैसे कि प्रोकैरियोटिक, वो कैसे चलते फिरते हैं, उसमें एनर्जी कहाँ से आता है? तो ध्यान रखिएगा माइटोकॉन्ड्रिया नामक सेम मतलब इसी प्रकार की एक संरचना उसमें पाई जाती है जिसको हम मीजोसोम कहते हैं, मीजोसोम, मीजोसोम कहते हैं, ठीक। ये इज इक्वल टू माइटोकॉन्ड्रिया है, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक, ध्यान रखिएगा जो माइटोकॉन्ड्रिया का काम है वही मीजोसोम का काम है, किसमें, प्रोकैरियोटिक सेल में, प्रोकैरियोटिक सेल में, ध्यान रखिएगा। आया समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले चीज को देखते हैं। चलिए अब हम अगला कंपोनेंट देख लेते हैं, अपना से अगला सेल ऑर्गेनेल्स देख लेते हैं, वो है ई आर अर्थात इंडो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक, ध्यान रखिएगा इसको हम क्या कहते हैं, ई आर के नाम से जानते हैं, ई आर इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब समझिएगा कि ये ई आर है क्या, जो आप देख रहे हैं न्यूक्लियस, इसी न्यूक्लियस से देखिएगा जालिका नुमा संरचना निकला हुआ है, ठीक, चारों तरफ निकला हुआ है, इसी को ई आर कहते हैं। कुछ ई आर जो है आपको स्मूथ दिख रहा है, कुछ में डॉट डॉट दिख रहा है, ठीक। जो स्मूथ है उसको स्मूथ स्मूथ ई आर अर्थात चिकनी, ठीक है, अंतःप्रद्रवी जालिका कहते हैं। देखो भाई खतरनाक है, ठीक, इसलिए ई आर इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से नाम से जानिए। और जिसमें ये डॉट डॉट चीजें दिखाई दे रही, यही राइबोसोम है, ध्यान रखिएगा राइबोसोम है, ठीक। इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं, खुरदरी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। और ध्यान रखिएगा इसका अलग अलग कार्य है। पहला बात आप देख लीजिएगा कि इसका जो खोज है, इसका जो खोज है इसको किसने किया, ठीक, अर्थात इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को एल्बर्ट क्लाउड ने खोजा है, एल्बर्ट, एल्बर्ट, ठीक, क्या बताया था, एल्बर्ट क्लाउड कहेंगे हम, क्लाउड, ठीक है, ध्यान रखिएगा एल्बर्ट क्लाउड, ठीक है। साथ ही साथ किट किथ पार्टर, किथ पार्टर, इन दो व्यक्तियों का आप नाम याद रखिएगा, एल्बर्ट क्लाउड और किथ पार्टर, ठीक है। अब समझिएगा ई आर होता क्या है, ये अंतःकोशिकीय, अंतःकोशिकीय, ठीक है, परिवहन तंत्र का निर्माण करता है, ध्यान रखिएगा अंतःकोशिकीय परिवहन तंत्र का निर्माण करता है। परिवहन तंत्र का मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने वाला तंत्र का निर्माण करता है कोशिका के अंदर, ठीक है। इसीलिए इसको कहा गया है अंतःकोशिकीय परिवहन तंत्र का निर्माण करता है। होता क्या है, ध्यान रखिएगा, ये अटैच होता है आपके न्यूक्लियस से। तो न्यूक्लियस से जो अगर मान लीजिए किसी भी प्रकार के पदार्थ का हमको, ठीक है, बाहर निकालना है, न्यूक्लियस से बाहर कोशिका द्रव में निकालना है, तो निकलेगा ई आर के माध्यम से। इसलिए इसको अंतःकोशिकीय परिवहन तंत्र के नाम से जाना जाता है। और ये दो प्रकार के होते हैं, ठीक, ध्यान रखिएगा, एक होता है स्मूथ, स्मूथ और दूसरा होता है रफ, ठीक है, ध्यान रखिएगा। एक स्मूथ, स्मूथ का मतलब भाई स्मूथ ही रखो, रफ का मतलब खुरदरी, ठीक है, इसमें फिर हिंदी में कोई दिक्कत नहीं है। स्मूथ में ध्यान रखिएगा, ठीक है, रफ में पहले देख लीजिए। रफ ऐसा है, देखिए ये जो है आपका रोड रोड मतलब रेड रेड देख रहे हैं आप, ये रेड रेड जो पार्टिकल्स है ये क्या है आपका राइबोसोम है, राइबोसोम। तो कहने का तात्पर्य है रफ उसको कहते हैं जिसमें राइबोसोम जुड़ा होता है, राइबोसोम जुड़ा होता है, इसलिए इसको हम कहते हैं rough E R, rough E R. और स्मूथ ई आर उसको कहते हैं जिसमें राइबोसोम जुड़ा नहीं होता है। बस सिंपल सा। अगर आपसे यहां से क्वेश्चन पूछेगा तो पहला क्वेश्चन यही पूछ सकता है कि खोज किसने किया। अगर ये नहीं पूछेगा तो ये पूछ सकता है कि इसको हम, इसका कार्य क्या है, इसका कार्य है अंतः कोशिकीय परिवहन तंत्र का निर्माण करना। अगर किसी भी चीजों का कोशिका यानी न्यूक्लियस से हमको इसको बाहर निकालना है, जीव द्रव्य में निकालना है, तो किसके माध्यम से होगा, तो वो होगा ई आर के माध्यम से। आया समझ में? चलिए अगला पॉइंट हम देख लेते हैं, राइबोसोम। तो वही राइबोसोम जो कि ई आर पे चिपका था उसी की बात कर रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं कि केवल वहीं पर है राइबोसोम, ठीक है, आपके जीव द्रव में भी रहता है, लेकिन विशेष रूप से ई आर में कुछ अधिक मात्रा में रहता है। चलिए समझिए कि क्या है ये राइबोसोम। ये जो है प्रोटीन की बनी संरचना है। सबसे पहली बात ध्यान रखिएगा, प्रोटीन की बनी संरचना है। क्या है भाई, ये प्रोटीन की बनी संरचना है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसके ऊपर किसी भी प्रकार का आवरण नहीं पाया जाता। अब इस चीज को समझिए, ठीक है, राइबोसोम का काम प्रोटीन सिंथेसिस करना है, प्रोटीन सिंथेसिस अर्थात प्रोटीन का संश्लेषण करना है, प्रोटीन संश्लेषण, ध्यान रखिएगा, प्रोटीन संश्लेषण। क्या काम है इसका? प्रोटीन का निर्माण करना ही इसका काम है, ठीक है। चलिए प्रोटीन को सीधा कर लेते हैं। तो ध्यान रखिएगा, ठीक, राइबोसोम का काम पूछेगा तो राइबोसोम क्या करता है, तो राइबोसोम प्रोटीन का निर्माण करता है, इसलिए इसको हम प्रोटीन फैक्ट्री ऑफ सेल कहते हैं, प्रोटीन फैक्ट्री ऑफ सेल के नाम से जाना जाता है। बस इससे ज्यादा जानने की जरूरत नहीं है। अगर जानना चाहते हैं तो आप ये लिख सकते हैं कि ये mRNA, मैसेंजर आरएनए से, ठीक, प्रोटीन, प्रोटीन बनाने में सहायक है, बनाने में सहायक है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा एमआरएनए के बारे में जानने को मिल गया। ये तो जान ही रहे थे प्रोटीन बनाने में सहायक है, तो किससे, तो एमआरएनए, मैसेंजर आरएनए से प्रोटीन बनाने में सहायक है। ठीक है, चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। आइए अब हम देख लेते हैं लाइसोजाइम का काम क्या है। तो ध्यान रखिएगा ये जो लाइसोजाइम है, पहले इसको खोज देख लीजिए भाई। ठीक, इसका खोज किसने किया था, तो डी ड्यू के, ड्यू, डी आपका नाम आएगा ड्यू, डी यू, तो डी ड्यू ने इसका खोज किया था। लाइसोजाइम है क्या, ठीक, तो ध्यान रखिएगा ये अंतःकोशिकीय पाचक स्थल है। ये क्या है, ये अंतःकोशिकीय पाचक रस, अंतः कोशिकीय, कोशिकीय पाचक है, पाचक। ठीक, कहने का मतलब कोशिका के अंदर रहने वाले, ठीक है, पाचक है। ये जो है अंतःकोशिकीय पाचक रस है, समझिएगा क्या है, पाचक पदार्थ है, रस मत कहें, क्या कहें, पदार्थ कहते हैं। ठीक है, और ध्यान रखिएगा चूंकि क्या होता है, ये अंतःकोशिकीय पाचक पदार्थ है, इसमें से जो लाइसोजाइम जो है हमेशा पाचक पदार्थ सिक्रेट करता है, जिसके माध्यम से कोशिका के अंदर का पाचन होता है, जो भी द्रव द्रव्य है। यहाँ पर एक काम हो जाता है, ऐसा होता है कि कभी-कभी, ध्यान रखिएगा ना, ठीक, कभी-कभी की बात है, कभी-कभी, कभी-कभी ऐसा होता है कि इसी के पाचक रस के कारण, ठीक है, ये थैली जो है खुद नष्ट हो जाती है। ठीक, तो इसी के लिए इसको कहते हैं, ठीक, ध्यान रखिएगा, आत्महत्या की थैली, आत्महत्या, आत्महत्या की थैली। वास्तव में कहीं मतलब अब ऐसा भी कह सकते हैं कि ये जो लाइसोजाइम है जिस झिल्ली में रहता है वह स्वयं फट जाता है, जिसके कारण खुद लाइसोजाइम जो है नष्ट हो जाता है। तो कहने का तात्पर्य है लाइसोजाइम में स्थित पदार्थ के माध्यम, माध्यम से, ठीक है, खुद लाइसोजाइम जो है वो नष्ट हो जाता है, इसलिए इसको, ठीक है, आत्महत्या की थैली भी कहते हैं, सुसाइड बैग कहते हैं, सुसाइड बैग भी कहेंगे। अब इसको हम, ठीक, डाइजेस्टिव बैग भी कहेंगे, हम पाचक बैग भी कहेंगे, डाइजेस्टिव बैग भी कहते हैं। ठीक, आया समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं केंद्रक के बारे में। चलिए अब हम देख लेते हैं कोशिका के महत्वपूर्ण अंग केंद्रक के बारे में। तो केंद्रक जो होता है कोशिका का सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स होता है। इस केंद्रक के अंदर ध्यान रखिएगा क्रोमेटिन जाल पाए जाते हैं और न्यूक्लियस पाए जाते हैं। ध्यान रखिए खुद तो न्यूक्लियस है, इसके अंतर्गत न्यूक्लियस पाए जाते हैं, अर्थात केंद्रक के अंदर केंद्रिका पाई जाती है। हिंदी में कुछ इस प्रकार से लिखेंगे, ये केंद्रक हो जाएगा हमारा केंद्रक, और इस केंद्रक के अंदर ये हो गया केंद्रिका, ध्यान रखिएगा, केंद्रिका, केंद्रिका ये हो गया और ये जो है आपका केंद्रक हो गया। अब ध्यान रखिएगा इसी स्ट्रक्चर में ठीक बहुत ही महीन धागे के समान एक, ठीक है, जाल पाया जाता है और इसी जाल को हम क्रोमेटिन जाल के नाम से जानते हैं। ध्यान रखिएगा किस नाम से, क्रोमेटिन जाल, क्रोमेटिन जाल। अब इसी क्रोमेटिन जाल को हम यहाँ पर स्पष्ट रूप से पढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि केंद्रक का खोज किसने किया था, हु डिस्कवर्ड न्यूक्लियस, तो रॉबर्ट ब्राउन ने। रॉबर्ट ब्राउन, रॉबर्ट ब्राउन ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने कोशिका के अंदर एक केंद्रक होता है इस चीज का पता लगाया था। और दूसरे प्रमुख व्यक्ति हैं ठीक फ्लेमिंग, ध्यान रखिएगा फ्लेमिंग, फ्लेमिंग ने खोजने में तो योगदान नहीं दिया, लेकिन केंद्रक के अंदर एक प्रमुख चीज का खोजा को खोज किया था और वो प्रमुख चीज क्या था, यही क्रोमेटिन जाल था। इन्होंने क्या किया, कोशिका को अभिरंजित किया, डाइंग किया, अर्थात कलर कर दिया। और कलर करने से क्या होता है, जो ऑर्गेनिल्स होते हैं वो माइक्रोस्कोप में स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं। तो उसके बाद इस जाल नुमा संरचना दिखाई दिया जिसको इन्होंने क्रोमेटिन जाल कहा। तो फ्लेमिंग ने ही क्रोमेटिन जाल को खोजा था, क्रोमेटिन को खोजा था। ध्यान रखिएगा क्रोमेटिन। तो क्रोमेटिन का खोज किसने किया था, फ्लेमिंग ने किया था। अब हम आइए, अब हम पढ़ते हैं, ठीक है, कि क्रोमेटिन है क्या। तो मैं आपको ये बता दूं कि मानव में ये जो क्रोमेटिन है लगभग दो मीटर का होता है, दो मीटर का। अब आप बोलोगे सर छोटा सा सेल तो होता है कुछ माइक्रोन्स का, और उसके अंदर आप न्यूक्लियस होता है वो भी उससे छोटा होता है कुछ माइक्रोन्स का, और उस छोटे से न्यूक्लियस में दो मीटर लंबा, ठीक, आपका क्रोमेटिन जाल कैसा होगा। तो ये जो क्रोमेटिन जाल उस प्रकार से जाल नहीं है कि जो हम कपड़े के हिसाब से बात करें, यानी ये जो है बहुत ही सूक्ष्म तरीके से होता है, बहुत ही पतला होता है क्रोमेटिन धागा। और ये जो बना होता है दो चीज़ों से, ये बना होता है हिस्टोन प्रोटीन और डीएनए से। ये भी ध्यान रखिएगा, ये जो आपका क्रोमेटिन जाल होता है ये डीएनए प्लस हिस्टोन नामक प्रोटीन से बना होता है, हिस्टोन, ठीक, प्रोटीन आया समझ में। और ये जो दो मीटर चीज है ये कंडेंस अवस्था में रहता है, संघनित अवस्था में रहता है। जिस प्रकार एक लंबे से कपड़े को हम, ठीक है, मोड़ के एक छोटे से स्थान पे रख सकते हैं, अगर ऐसा रखा जाए बिखेर के तो बहुत बड़ा स्थान लेगा। तो ध्यान रखिएगा उसी प्रकार से ये जो क्रोमेटिन जाल है, क्रोमेटिन जाल जो है संघनित अवस्था में रहता है, एक छोटे से स्थान पे रखा जा सकता है, उसी प्रकार से ये छोटे से स्थान पे रहता है क्रोमेटिन जाल। और ध्यान रखिएगा ये जो क्रोमेटिन जाल है, ठीक है, इसमें आप डीएनए को या गुणसूत्र को स्पष्ट रूप से नहीं देख सकते। ये जो क्रोमोसोम स्पष्ट रूप से तब दिखाई देता है जब सेल डिवीजन होता है। और इस चीज के भी ध्यान रखिएगा, यह जो क्रोमेटिन या हम जिसको, ठीक है, कंबाइंड रूप से हम क्या कह सकते हैं, क्रोमोसोम कह सकते हैं।
क्रोमोजोम कहते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा, क्रोमेटिन और क्रोमोसोम में बस यही फर्क है कि जब ये अपनी आपके क्या कहना चाहिए रेस्ट अवस्था में रहती है, सेल डिवीजन का रेस्ट अवस्था यानी विराम अवस्था, तो, तो उस विराम अवस्था में ये जाल के रूप में होता है। लेकिन जैसे सेल डिवीजन चालू होता है तो ये जो क्रोमेटिन जाल है ये टूट के अलग-अलग क्रोमोसोम में बढ़ जाता है। तो कुछ अलग नहीं है, क्रोमेटिन जाल का ही ठीक छोटा-छोटा हिस्सा आपका क्रोमोसोम है। ठीक है, तो क्रोमोसोम आपका ये तब दिखाई देता है जब सेल डिवीजन होना हो, सेल डिवीजन होना हो, ठीक, और इसी के वजह से ये क्रोमोसोम स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। तो कहने का तात्पर्य ये हो गया कि क्रोमोसोम ही किससे बना है, डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन से, क्योंकि ठीक क्रोमेटिन आपका क्रोमेटिन जाल और क्रोमोसोम ये कुछ अलग नहीं है। चलिए अब हम देख लेते हैं, ठीक, ये होता कैसे है। अब ध्यान रखिएगा, न्यूक्लियस के अंदर की संरचना बना रहा हूं, आप इसको विशेष रूप से देखिएगा, इस प्रकार से एक संरचना पाई जाएगी जाल के रूप में, और इसी जाल में इसी जाल में ध्यान रखिएगा इस प्रकार से ठीक कुछ गोल गोल संरचना पाए जाएंगे, कुछ गोल गोल संरचना पाए जाते हैं, ठीक, और ये जो जाल है इसी में इस प्रकार से लिपटा रहेगा। किस प्रकार से लिपटा रहेगा, इस प्रकार से, ऐसा टाइप का, ऐसा ये लिपटा रहेगा और आगे बढ़ता है, ठीक। तो ये सामान्य अवस्था है। कैसी अवस्था है, सामान्य अवस्था। लेकिन जब सेल डिवीजन की अवस्था होती है तब मैं आपको बता दे रहा हूं, ये कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। ध्यान रखिएगा, ये जो जाल है कुछ इस प्रकार से कंडेंस अवस्था में दिखाई देता है, ठीक। सेल डिवीजन का दो अलग अलग फेज है, एक ही मत समझिएगा। अब समझिएगा इसको हम क्या कहते हैं, क्रोमोसोम कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं, क्रोमोसोम। लेकिन ये कब दिखाई देता है, तो सेल डिवीजन के समय स्पष्ट रूप से दिखाई देता है, बाकी समय नहीं दिखाई देगा। बाकी समय किस प्रकार से दिखाई देगा, इस प्रकार से जाल के समय दिखाई देगा, जाल के समान दिखाई देगा। तो ये जो जाल देख रहे हैं और ये जो नीला कलर में आप जो, जो देख रहे हैं, अब ये नीला कलर वाला है क्या, ये जो नीला कलर में है यही है हिस्टोन प्रोटीन। हिस्टोन प्रोटीन कहने का मतलब अगर आपसे ये पूछ दे क्रोमोसोम किससे बना होता है, तो डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है, और इस जाल में डीएनए है, और उस विशेष स्थान को, उस स्पेसिफिक एरिया को जहां पर डी आपका ये क्रोमेटिन जाल, ध्यान रखिएगा क्रोमेटिन जाल और हिस्टोन प्रोटीन एक साथ होता है, उसको न्यूक्लियोसोम कहते हैं। क्या कहते हैं, न्यूक्लियोसोम। इसको विशेष प्रकार से इसको आप ध्यान रखिएगा। अब आप समझ गए कि आरएनए मतलब डीएनए होता क्या है, तो डीएनए जो है क्रोमेटिन जाल में पाया जाता है और ये जो है क्रोमोसोम के रूप में तब और स्पष्ट रूप से दिखाई देता है जब सेल डिवीजन की अवस्था होती है। तो आप ये समझ गए, ठीक है। अब मैं आपको ये भी बता दे रहा हूं कि ये जो आपका क्रोमोसोम होता है। ठीक, तो सामान्य अवस्था में मनुष्य की बात कर लेते हैं तो मनुष्य में कुल मिला के ठीक छियालीस क्रोमोसोम होते हैं। छियालीस का मतलब ये हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, छियालीस, फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम होते हैं। ठीक, यानी हम कहें कि तेईस जोड़ी क्रोमोसोम होते हैं, तेईस जोड़ी पेयर में हम बात करें तो तेईस जोड़ी होगा, इंडिविजुअली बात करें तो फोर्टी सिक्स होगा। और ये जो तेईस क्रोमोसोम हैं ये दो प्रकार के होते हैं। जो शुरू के बाईस जोड़ी होते हैं, ये बाईस जोड़ी है एक समान होते हैं, एक समान, इसीलिए इसको हम ऑटोसोम कहते हैं। ध्यान रखिएगा, ऑटोसोम क्रोमोसोम कहते हैं, क्रोमोसोम कहते हैं। लेकिन जो तेईसवां जोड़ी होता है, तेईसवां जोड़ी ये खास होता है, और तेईसवें जोड़ी को हम लिंग गुणसूत्र कहते हैं। ध्यान रखिएगा, सेक्स क्रोमोसोम कहते हैं, क्रोमोसोम कहते हैं। ये होता कैसे है, ध्यान रखिएगा, स्त्रियों में ये एक्स और वाई के रूप में होता है, ठीक, और पुरुष में किस रूप में होता है, एक्स और एक्स के रूप में। ठीक है, ये उल्टा हो गया, हो गया ना उल्टा, ऐसा नहीं होगा, ऐसा होगा, ध्यान रखिएगा, एक्स और, ठीक है, एक्स के रूप में स्त्री में होगा और एक्स और वाई के रूप में पुरुष में होता है। ठीक, तो ध्यान रखिएगा, लड़का होगा का या लड़की होगा उसका निर्धारण पुरुष के गुणसूत्र से होता है, न कि महिला या स्त्री के गुणसूत्र से होता है। तो इस बात को आप समझ चुके हैं। ठीक, अब मैं आपको बता दूं कि केंद्रक में केवल डीएनए नहीं होता है, आरएनए भी होता है। ध्यान रखिएगा, आरएनए होता है। और ये आरएनए कहाँ होता है, तो ये होता है केंद्रिका में, केंद्रिका में। और केंद्रिका को हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोल्स कहते हैं। ध्यान रखिएगा, ये जो आप देख रहे हैं येलो कलर का पार्ट, यहीं पर होता है आपका, ठीक, कौन सा, आरएनए। अभी आरएनए के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये आरएनए यहां पर किस तरीके से काम करता है। चलिए, या यहीं पर बताऊं, ये आरएनए जो है यहां पर किस रूप से बनता है, तो ये आरएनए यहां पर आरआरएनए के रूप में बनता है, राइबोसोमल आरआरएनए। ध्यान रखिएगा, इसको हम कहते हैं राइबोसोमल, राइबोसोमल, ठीक है, आरएनए। तो राइबोसोमल आरएनए के रूप में इसका निर्माण होता है न्यूक्लियोलस के अंदर, और ये जो डिफ्यूज होकर अर्थात यहां से निकल के बाहर आता है, और वही राइबोसोम ईआर में चिपकता है। ध्यान रखिएगा, ईआर, और साथ ही साथ ये मुक्त अवस्था में भी पाया जाता है। और इसका प्रमुख कार्य है प्रोटीन का सिंथेसिस करना, प्रोटीन का निर्माण करना। चलिए, केंद्रक के बाद मतलब डीएनए और आरएनए के, आरएनए के सामान्य संरचना के बाद हम इसके बारे में प्रमुख रूप से जान लेते हैं। ठीक, ध्यान रखिएगा, ये जो डीएनए है इसको हम कहते हैं डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक एसिड।
इसी प्रकार आरएनए को ध्यान रखिएगा राइबो न्यूक्लिक एसिड के नाम से जानते हैं, ये इसमें नहीं रहेगा। ठीक, कुल मिला के अगर देखा जाए तो ये दोनों है क्या, न्यूक्लिक एसिड है। अर्थात डीएनए और आरएनए की संरचना का बहुत बहुत ही बेसिक पार्ट क्या है, न्यूक्लिक एसिड या न्यूक्लिक अम्ल है। तो न्यूक्लिक अम्ल को हमको पढ़ना पड़ेगा। तो न्यूक्लिक अम्ल जो है, या ये कहें कि डीएनए और आरएनए जो है, ठीक है, ये इसके तीन प्रमुख कंपोनेंट है, यानी कि इसके न्यूक्लिक अम्ल के तीन प्रमुख कंपोनेंट है। पहला है नाइट्रोजनस बेस, नाइट्रो नाइट्रोजनस बेस अर्थात नाइट्रोजनी क्षार, ध्यान रखिएगा नाइट्रोजन का क्षार। दूसरा है शुगर अर्थात शर्करा, और तीसरा है आपका फॉस्फेट समूह, फॉस्फेट समूह। मैं ये बता दूं, शुगर और फॉस्फेट समूह ये जो है आप देख रहे हैं ये पट्टी, ये आपका शुगर और फॉस्फेट समूह का बना होता है। ठीक है, किससे बना होता है? शुगर जो है सबसे, मतलब ये आप जो देखेंगे जो ठीक एक आपका डंडीनुमा संरचना देख रहा है, ये शुगर वाले ठीक है समूह से जुड़ा होता है, और ये जो पट्टी है ये पूरा फॉस्फेट समूह का पट्टी है। चलिए अब हम देख लेते हैं, बेसिक पॉइंट है हमारा नाइट्रोजनस बेस। तो नाइट्रोजनस बेस को हम दो चीजों में बांटते हैं, पहला बांटते हैं प्यूरिन देन पायरिमिडिन, प्यूरिन और पायरिमिडिन। प्यूरिन क्या होता है ध्यान देखिएगा, प्यूरिन जो फर्दर डिवाइड होता है दो चीजों में, ठीक है, एडिनिन और ग्वानिन, एडिनिन और ग्वानिन। और पायरिमिडिन होता है डिवाइड यहां पर साइटोसिन, ध्यान रखिएगा साइटोसिन, फिर थाइमिन और आपका यूरेसिल में। ठीक, तो तीन चीजों में ये डिवाइड होगा, प्यूरिन और पायरिमिडिन। और आपको यहां बता दूं what is the difference between DNA और आरएनए। तो यहां पर आपको एक अंतर आपको ये स्पष्ट रूप से समझ लेना है कि जो आरएनए होता है, जो आरएनए होता है, ठीक, और ध्यान देखिए पहले इस चीज को समझिएगा कि डीएनए आरएनए में ये बेसिक रूप से सभी चीजें पाई जाती हैं, केवल एक चीज का अनुपस्थिति रहता है, जो आरएनए होता है। ठीक है, मैंने केवल न्यूक्लिक एसिड के बारे में बताया था ना, अब मैं आपको बता दे रहा हूं कि आरएनए में ठीक यूरेसिल पाया जाता है किसके स्थान पे भाई, ठीक है, तो थाइमिन के स्थान पे, किसके स्थान पे, थाइमिन के स्थान पे। तो ध्यान रखिएगा, ठीक, आरएनए में थाइमिन नहीं पाया जाता है, थाइमिन नहीं पाया जाता, इसके स्थान पर यहां पर यूरेसिल पाया जाता है। आया समझ में? ठीक, इस चीज को बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक, कि आरएनए में ध्यान रखिएगा, ठीक, थाइमिन के स्थान पर क्या पाया जाता है, तो यूरेसिल पाया जाता है। ठीक, अगर मैं आपको ये पूछ दूं, ठीक, डीएनए में क्या पाया जाता है, ध्यान रखिएगा डीएनए में, तो आप क्या बताएंगे? ठीक, तो डीएनए में क्या पाया जाता है? ए टी जी सी पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। एडेनिन, थाइमिन, ग्वानिन और साइटोसिन, यानी कि एडेनिन पाया जाएगा, ठीक है, थाइमिन पाया जाएगा, ग्वानिन पाया जाएगा और साइटोसिन पाया जाएगा। ठीक, डीएनए में आपका यूरेसिल नहीं पाया जाता, ध्यान रखिएगा, दोनों तरीके से पढ़ लीजिएगा। ठीक, आपके आरएनए में थाइमिन नहीं पाया जाता और डीएनए में यूरेसिल नहीं पाया जाता। तो अब यहाँ पर आइए, ये जो डबल हेक्सल मॉडल देख रहे हैं और ये जो आप ठीक डंडीनुमा संरचना देख रहे हैं, ये दो नाइट्रोजनस बेस से बने होते हैं। इन्हीं में से एडेनिन ग्वानिन एक में रहेगा, ठीक, ग्वानिन साइटोसिन के साथ दूसरे में रहेगा। तो इस प्रकार से ये एक पेयर बना के रखते हैं। ठीक है, इसको और स्पेसिफिक हम जो है, ठीक, अगर इसको और पढ़ना होता है तो इसको अनुवांशिकी वाले चैप्टर में स्पेसिफिक रूप से देखा जाता है। तो फिलहाल जो हमारा जो सेल वाला चैप्टर है, उस सेल के चैप्टर में हम जो न्यूक्लियस पढ़ रहे हैं और इस न्यूक्लियस के अंतर्गत पाए जाने वाले जो क्रोमेटिन जाल है, उस क्रोमेटिन जाल में से हम डीएनए हमने पढ़ लिया, हमने हिस्टोन प्रोटीन भी पढ़ लिया, ठीक, और दोनों को कंबाइंडली हम क्या कर रहे हैं, न्यूक्लियोसोम के नाम से जान रहे हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक, ये जो है दोनों को कंबाइंडली हम किस नाम से जान रहे हैं, न्यूक्लियोसोम के नाम से जान रहे हैं। चलिए यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर ये देखते हैं कि जो डीएनए होते हैं और आरएनए होते हैं, ये दोनों के दोनों आनुवांशिक पदार्थ होते हैं। प्रमुख रूप से ठीक ह्यूमन में देखा जाए तो डीएनए जो होता है वो आनुवांशिक गुणों को एक स्थान से दूसरे स्थान, यानी कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, स्थान नहीं कहेंगे, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी हस्तांतरित करने में प्रमुख योगदान होता है। और यहाँ पर आरएनए का प्रमुख योगदान किस चीज में है, तो आरएनए का प्रमुख योगदान जो है प्रोटीन सिंथेसिस में है। तो इस प्रकार हमारा ये चैप्टर यहीं पर कंप्लीट होता है। आशा करता हूं कि सेल जो है आपको कोशिका का ये जो चैप्टर है बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। ठीक है, अगले वीडियो में हम फिर आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।